हरे Krishna दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर प्रतीक चौहान और मैं आज की जो वीडियो है स्पेशली वो आपके प्रश्नों के उत्तर हैं। जो भी आपने मुझे वो पूरे शरीर को गोरा करने वाली दवाई के नीचे पूछे थे और berberis aquifolium के बारे में पूछे थे, तो वन बाय वन मैं आपके प्रश्नों के उत्तर देता हूँ। क्या ये दवाइयाँ झाइयों में, पिगमेंटेशन में, मेलाज्मा में और कोलेज्मा में काम करेगी? करेगी, लेकिन ये पूरी तरह ख़त्म नहीं कर पाएगी, क्योंकि इसके होने के कारण बहुत सारे होते हैं। आपका जो पिगमेंटेशन चेहरे पे है, या जिसको हम कोलेज्मा बोलते हैं, मेलाज्मा बोलते हैं, या झाइयाँ जिसको हम बोलते हैं, इसके होने का कारण जब तक शरीर में आपके मौजूद रहेगा, ना तो ये किसी दवाई से ख़त्म होगा, ना ही किसी क्रीम से ख़त्म होगा, ना ही किसी फेस वॉश से और ना ही किसी साबुन से। तो जितने भी मार्केट में ख़तरनाक क्रीम चल रहे हैं, वो क्रीम लगाते हैं, वो ऊपर की लेयर उतार देता है और उस लेयर को उतरने के बाद में चेहरा और भी ज़्यादा ख़राब हो जाता है और पिगमेंटेशन की या झाई की प्रॉब्लम फिर भी नहीं जाती है। लोग यही कहते रहते हैं कि हम यूज़ करते हैं लेकिन ये लौट के आ जाती है। और उन्हें एक होप दिखी है berberis aquifolium से कि क्या berberis aquifolium से जा सकता है? नहीं, berberis aquifolium से नहीं जाएगा। हाँ, हल्का फुल्का फ़र्क पड़ सकता है उसमें, लेकिन जाएगा नहीं, लगाने पे भी नहीं जाएगा। वो इसलिए क्योंकि झाइयाँ बनने का शरीर के अंदर कुछ कारण मौजूद है और berberis aquifolium सिर्फ स्किन की जो ग्लैंड्स होती हैं उनको न्यूट्रिशन देती है, सिर्फ उन्हीं को अच्छा बनाती है, सिर्फ उन्हीं को बेहतर बनाती है, जिससे कि त्वचा में शाइन आती है। अगर आपको स्किन के ग्लैंड से रिलेटेड प्रॉब्लम है तो ये ठीक करेगी, उसके रिलेटेड प्रॉब्लम नहीं है तो ये दवाई आपके लिए यूज़लेस है। और पिगमेंटेशन के लिए, झाइयों के लिए, मेलाज्मा के लिए ये दवाइयाँ, ये दवाई जो है वो यूज़लेस है। अब ये कैसे जाएगा? ये जाएगा कि आप किसी अच्छे होम्योपैथी डॉक्टर के पास में जाइए, उसको आप इस अपने सारी कंप्लेन बताइए, कब से है, उससे पहले क्या था, क्या स्ट्रेस थे, क्या प्रॉब्लम्स आपके लाइफ में रही हैं, सारी चीज़ें आप उसको बताइए ताकि उसको बेसिक चीज़ पता लग सके कि असल में जब ये बीमारी शुरू हुई थी तो आपके साथ क्या सिचुएशन चल रही थी, या बीमारी शुरू होने से पहले आप किस तरह के स्ट्रेस से गुजरी हैं, क्या प्रेगनेंसी से गुजरी हैं या कोई और कारण रहा है। कारण का पता करेंगे तब हम दवाई देंगे, तब जाके ये ठीक होगा, और वो भी पूरी तरह से परमानेंट ठीक होगा। समय इसमें तीन महीने भी लग सकता है, छः महीने भी लग सकता है और मैक्सिमम नौ महीने भी लग सकता है, बिना किसी क्रीम के, बिना किसी फेस वॉश के, सिर्फ मेडिसिन से ही ये ख़त्म हो सकता है, और वो भी वो मेडिसिन जो कि इसके होने के कारण को रिमूव करती हो। ध्यान रखिए दोस्तों, जब तक इसके होने का कारण आपके शरीर में मौजूद रहेगा तब तक चाहे आप एक लाख रुपए की दवाई भी खा लें तब तक ये नहीं जाएगा। दूसरा क्वेश्चन है, क्या ये तिलों पर फ़र्क करती है? तिलों को हम बोलते हैं लेंटिगो या फ्रैकल्स, क्या उस पर असर करेगी? इसका भी आंसर सेम यही है कि अगर ये स्किन के ग्लैंड्स के कारण अगर आपको प्रॉब्लम है तो ये ठीक करेगी, नहीं तो नहीं करेगी। इसके कारण का पता करो, तिल के निकलने का कारण क्या है, फ्रैकल्स के होने का कारण क्या है। जब हमें ये पता लग जाएगा शरीर में पेशेंट के अकॉर्डिंग, क्योंकि हर पेशेंट के अंदर अलग अलग कारण होता है, मानसिक भी कारण भी हो सकता है, कोई स्ट्रेस भी हो सकता है, शारीरिक कारण भी हो सकता है, उसका लाइफ स्टाइल भी हो सकता है, या उसका जो बॉडी का टाइप है वो हो सकता है, या जो उसकी डाइट है उनमें कुछ हो सकता है। मतलब हर ज़िंदगी के हर पहलू पे जाके पता लगाने की कोशिश करते हैं कि असल में कारण क्या है और उस कारण को दूर किया जाता है मेडिसिन से, मेडिटेशन से और योगा से, डाइट से, और जितने भी तरह की हम पेशेंट को ठीक करने के लिए जितने भी तरीके हम यूज़ कर सकते हैं वो हम सारे तरीके यूज़ कर सकते हैं करते हैं, जिनका कोई भी साइड-इफेक्ट नहीं होता है। तीसरा क्वेश्चन है कि क्या हम प्रेगनेंसी में इसको ले सकते हैं? नहीं, प्रेगनेंसी में आप इसको नहीं ले सकते हैं। चौथा क्वेश्चन, मैं अपने बच्चे को दूध पिलाती हूँ तो क्या मैं ले सकती हूँ? नहीं, आप लगभग इसको एक से डेढ़ साल बाद ले सकती हैं। जब बच्चा आपका एक या डेढ़ साल का हो जाए, जब वो चलना शुरू कर दे, जब उसके दांत अधिकतर निकल जाएं, तब आप इसको ले सकती हैं। अगला क्वेश्चन है, इसको कितना टाइम यूज़ करना है? टाइम का दोस्तों मैं पहले भी इसका जवाब दे चुका हूँ, लेकिन फिर भी प्रश्न बार बार सामने आता है। टाइम का जब तक आपकी इच्छा है आप इसको तब तक यूज़ कीजिए, छः महीने साल भर। हाँ, अगर आप इसको लगातार यूज़ कर रहे हैं तो बीच में एक महीने का गैप दे दीजिए, फिर इसको रेगुलर यूज़ कीजिए। फॉर एग्जांपल, जैसे आपने छः महीने इसको यूज़ कर लिया, फिर एक महीने का गैप दीजिए, फिर अगले छः महीने इसको यूज़ कीजिए। कितने दिन में ये असर करता है? आपकी बॉडी के ऊपर डिपेंड करता है कि आपकी बॉडी का टाइप क्या है, वात है, पित्त है, कफ है, आपका डाइट क्या है, वेजिटेरियन है, नॉन वेजिटेरियन है, किस तरह के एनवायरनमेंट में आप रहते हैं, किस तरह का एटमॉस्फेयर चारों तरफ है, आपकी दिनचर्या क्या है, क्या आप योगा करते हैं कि नहीं करते हैं, फास्ट फूड खाते हैं कि नहीं खाते हैं, कोई नशा करते हैं या नहीं करते हैं, किसी स्ट्रेस से गुजर रहे हैं कि नहीं गुजर रहे हैं, और ख़ास करके सर्दियों में कि आप ठंडे पानी से नहाते हैं, ताज़े पानी से नहाते हैं, गर्म पानी से नहाते हैं, ये सारे फैक्टर इसको इफ़ेक्ट करते हैं कि फ़र्क कितने दिन में पड़ेगा। अगर आप अपनी दिनचर्या बिल्कुल ठीक रखे हुए हैं आयुर्वेद के अनुसार, अपनी प्रकृति के अनुसार ठीक से खाना खा रहे हैं, जो कि आपकी प्रकृति है वात, पित्त और कफ, अगर इस प्रकृति के हिसाब से आप अपना खाना खा रहे हैं तब ये मेडिसिन पंद्रह दिन से लेके एक महीने के बीच में आपको अंतर दिखाएगी। और अंतर देखने के लिए बिफोर एंड आफ्टर का फ़ोटो आप ज़रूर क्लिक करें कि मेडिसिन खाने से पहले हमारा फ़ोटो ये था और मेडिसिन खाने के बाद में, एक महीने खाने के बाद में हमारा फ़ोटो ये है। और कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करें जो भी दोस्त ये मेडिसिन ले रहे हैं या जिन्होंने लोगों ने मेडिसिन ली होगी। अच्छा, कुछ लोग कमेंट करते हैं कि हमने मेडिसिन ली है लेकिन हमारे दाने निकल गए, हमें इसका साइड इफ़ेक्ट हो गया। वो दोस्तों उसी कारण से हुआ क्योंकि आपने मेडिसिन तो लेना शुरू किया लेकिन मेडिसिन के साथ में अपनी दिनचर्या को चेंज नहीं किया। क्रीम आप लगाते रहें। पहली चीज़ तो ये आपके ग्लैंड्स को स्टिमुलेट करती है अंदर से, ताकि जितने भी टॉक्सिक पदार्थ आपके शरीर में हैं वो सारे रिलीज शरीर से होने शुरू हो जाते हैं। लेकिन अगर आप कोई भी क्रीम लगा के उनको ब्लॉक कर दें तो अंदर सड़ जाएंगे और पिंपल्स निकल आएंगे। तो जब आप ये यूज़ करते हो तो दिन में चार या पाँच बार चेहरा धोइए, थोड़ी रनिंग कीजिए और जो एक्सरसाइज मैंने बताई है वो रेस्पिरेशन सांस वाली, वो आप ज़रूर कीजिए। उस एक्सरसाइज को देखने के लिए इससे पिछली वीडियो आप देख लीजिए। अगला क्वेश्चन ये कि साइड इफेक्ट होता है। साइड इफेक्ट के बारे में मैंने भी आपको बताया। क्या हम इसको फेस पर लगा सकते हैं? नहीं, आप इसको फेस पर नहीं लगा सकते, क्योंकि जो महिलाएं होती हैं उनकी स्किन बहुत पतली होती है, सॉफ्ट होती है, ट्रांसपेरेंट होती है। ट्रांसपेरेंट उन महिलाओं को मैं बोल रहा हूँ जिनके त्वचा में नसें दिखती हैं, उन लोगों की स्किन ट्रांसपेरेंट है। अगर वो इस मेडिसिन को यूज़ करते हैं तो डेफिनेटली उससे दाने निकल सकते हैं। तो इस मेडिसिन को आप यूज़ ना करें, सिर्फ आपको इंटरनल ही इंटरनल ही लें। और लेने का तरीका दस बूंद सुबह, दस बूंद दोपहर, दस बूंद रात को, खाने के आधा घंटा पहले ले सकते हैं या खाने के आधा घंटे बाद ले सकते हैं। अब हम इसको कहाँ से परचेज़ करें? ये हिंदुस्तान के हर एक मेडिकल पे उपलब्ध है, लेकिन ये फ्रेश होना चाहिए। मिनिमम तीन महीने पुराना है या हद से हद छः महीने पुराना। अगर इससे पुराना है तो ये वर्क नहीं करेगा, क्योंकि मैं इसको अपने दस साल के एक्सपीरियंस से कह रहा हूँ। ये मेरे दस साल का अनुभव बताता है कि जब भी मैंने कभी ये पुराना मंगाया है इसने वर्क नहीं किया है, और जब भी मैंने कंपनी से डायरेक्ट कांटेक्ट करके इसको मंगाया है इसने तब काम किया है। तो जो इंडियन है वो आपका मिल जाएगा तीस एम एल लगभग आपका एक सौ बीस से एक सौ पचास रुपये का। जर्मनी का जो आपको मिल जाएगा वो मिलेगा आपको ट्वेंटी एम एल, जो कि आपका बीस दिन चलेगा, लगभग दो सौ चालीस से दो सौ अस्सी रुपये का। और जो फ्रेश मेड है वो मिलेगा आपको पंद्रह से बीस एम एल तीन सौ पचास रुपये का।
कहाँ से लें और हाउ टू ऑर्डर, इसको हम कैसे ऑर्डर कर सकते हैं? दोस्तों, जो मेरी वेबसाइट है ask health Guru, W W dot W W W dot ask health Guru dot com, इस पर मैं जल्दी से ही पेमेंट का लिंक जनरेट कर दूंगा। अभी मेरी बात चल रही है क्योंकि मुझे नहीं पता था कि इस वीडियो को इतना अच्छा रेस्पॉन्स मिलेगा और लोग इसको मंगाना शुरू कर देंगे और लोग मेरे से ही इसको मंगाना शुरू कर देंगे, तो मुझे ये पता नहीं था। और तो बहुत सारे बहनें हैं जिनकी मुझे रिक्वेस्ट आती है कि हमारे पास में इसको भेज दीजिए, और कैश ऑन डिलीवरी अवेलेबल हो सकता है। अब नहीं, अभी कैश ऑन डिलीवरी अवेलेबल नहीं है और ये जल्दी ही अवेलेबल हो जाएगा। और हो सकता है कि जब आप ये वीडियो देख रहे हो तब कैश ऑन डिलीवरी अवेलेबल हो जाए, तो उसके लिए मुझे व्हाट्सएप पर संपर्क कर लीजिए और जल्दी से ही मैं वेबसाइट के लिंक, वेबसाइट पर जाके इसका लिंक जनरेट कर दूंगा, जहां पे आप डायरेक्ट पे कर सकते हैं, अपना एड्रेस लिखवा सकते हैं वहां पे और इसको वहां से परचेज़ कर सकते हैं। और जो मेडिसिन आपको जाएगी वो एज ए प्रेस्क्रिप्शन जाएगी। एज ए प्रेस्क्रिप्शन मतलब कि हमारे प्रेस्क्रिप्शन पे आपको जाएगी, इस पे किसी कंपनी का लेवल नहीं होगा, ये एज ए प्रेस्क्रिप्शन जाएगी क्योंकि हम इसे किसी कंपनी से नहीं बनवा रहे हैं और हम इसको किसी कंपनी से बनवाएंगे भी नहीं, क्योंकि जब आप लोगों की इतनी डिमांड आई तो मैंने कंपनी से बात की तो कंपनी ने इसके रेट बहुत ज़्यादा बढ़ा दिए। दूसरी चीज़, कंपनी ने हमें साथ में ये ऑफर भी दिया कि आप हमारे ये क्रीम को, आप हमारे क्रीम को चैनल में दिखाइए और कुछ पेमेंट के लिए ऑफर भी किया। लेकिन नहीं दोस्तों, मैं कभी भी किसी को कोई भी क्रीम सजेस्ट नहीं करता हूँ, स्किन की कंडीशन को देख के ही सजेस्ट करता हूँ। तो क्रीम आपके लिए हार्मफुल हो सकता है, तो आप यूज़ मत करें। और जो भी इस चैनल पे आपको जानकारी मिलेगी वो बिल्कुल सही सही मिलेगी, कोई भी जानकारी उसमें फेक नहीं होगी। और सबसे मज़ेदार कमेंट एक मित्र ने किया है, सबसे फनी कमेंट एक मित्र ने किया है कि ये जो गौतम बुद्ध की तस्वीर है, ये जो गौतम बुद्ध का स्टैचू अपने यहाँ पर रखा हुआ है, आप इसकी इंसल्ट कर रहे हो यहाँ पे रख के, और ये मेरी तुच्छ बुद्धि, आ, उन्होंने क्या शब्द यूज़ किया था, आ, तुच्छ बुद्धि का, हाँ, ये आपकी घटिया मानसिकता को दर्शाता है अगर आप ये जानबूझ के रख रहे हैं तो। तो उनके लिए बस मैं इतना ही बोलूँगा, इससे ज़्यादा मेरे पास उनके लिए कोई शब्द नहीं है। तो चलिए दोस्तों, मुझे लगता है कि सारे कमेंट्स मैंने पढ़ दिए हैं और आपकी सारे की सारी जानकारी इसमें मिल गई है, हो गई आपको।
जितनी वीडियो रह रही हैं वो बॉडी टाइप के बारे में, बात पित्त और कफ, वो जल्दी आ जाएंगी। और जितनी भी बहनों ने मुझसे रिक्वेस्ट की है कि हेयर फॉल के ऊपर कोई वीडियो बनाइए, तो हेयर फॉल के लिए मैं वीडियो बनाऊंगा और उसमें जो मेडिसिन आपको बताऊंगा वो काफ़ी अच्छी मेडिसिन यूज़फुल आपके लिए रहेगी। लेकिन ध्यान रखिएगा, अपने सिम्टम्स के आधार पर उसको लीजिएगा। लेकिन यदि आपके सिम्टम्स उससे नहीं मिलते हैं और तभी आप उसको ले रही हैं तो वो एक महीने के अंदर आपको रिजल्ट दिखा देगी, एक से तीन महीने के अंदर। तीन महीने अगर आपने लिया है उसको और कोई इफेक्ट नहीं हुआ है तो उसको आप छोड़ दीजिए, वो यूज़लेस है आपके लिए, उसको नहीं लेना है फिर। तो चलिए आज के लिए इतना ही। आप सदैव स्वस्थ रहें और परमात्मा सभी का भला करें।